डियर स्टूडेंट्स, पिछले लेक्चर में हमने कॉम्पेंसेशन थ्योरम, संभरण प्रमेय, इसके बारे में पढ़ा था और उसका एक प्रॉब्लम भी अपन ने सॉल्व किया था। आज हम बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पे जा रहे हैं and that is maximum power transfer theorem, अधिकतम शक्ति संचरण प्रमेय। इसका बहुत अधिक महत्व है इस प्रमेय का, क्योंकि यहाँ पर हम ये देखना चाह रहे हैं कि ऐसी कौन सी कंडीशन है जिसमें हमें अधिकतम शक्ति का संचरण प्राप्त होता है। क्योंकि जब अपन लाउड स्पीकर लगाते हैं एम्पलीफायर के साथ, तो हम ये चाहते हैं कि इंपिडेंस मैचिंग इस तरह की हो कि हमें अधिकतम शक्ति प्राप्त हो, जिससे कि लाउड स्पीकर से हमको काफ़ी एम्पलीफाइड मात्रा में आवाज़ मिल सके या हम एम्पलीफाइड बहुत ही अच्छी आवाज़ जो है एम्पलीफाइड रूप में सुन सकें। तो इसके लिए इसका बहुत ज़्यादा उपयोग है। तो पहले अपन देखते हैं इसकी स्टेटमेंट। तो ये हमारा सेकंड लास्ट टॉपिक है, Maximum Power Transfer Theorem. इसके पहले के सारे टॉपिक हम पिछले आ, ये कौन सा लेक्चर है, सोलह सोलहवां लेक्चर है, पिछले पंद्रह लेक्चर में अपन कवर कर चुके हैं और ये हमारा सेकंड लास्ट टॉपिक है जो कि बड़ा इंपॉर्टेंट है आपकी एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से और Electronics की पॉइंट ऑफ व्यू से भी। तो देखते हैं ये थ्योरम क्या है। बड़ा छोटा सा थ्योरम है पर बड़ा इंपॉर्टेंट है, हम्म, बहुत ही खोटा है। तो according to this theorem, in a linear bilateral active network, द्विपार्श्विक रेखीय सक्रिय जाल है। द्विपार्श्विक पिछली बार भी मैंने आपको बताया था, तो अब आपको पता है द्विपार्श्विक क्या होता है। रेखीय लीनियर होता है, सक्रिय मीन्स एक्टिव, एक्टिव मीन्स जिसमें कि आपका कोई भी धारा का स्रोत या वोल्टता का स्रोत लगा हुआ हो, ठीक है ना। तो ऐसे जाल में स्रोत से लोड को संचरित शक्ति का मान अधिकतम होता है, है कि ऐसे जाल में स्रोत से लोड को संचरित शक्ति का मान अधिकतम होता है कब? यदि लोड प्रतिबाधा तथा स्रोत की आंतरिक प्रतिबाधा परस्पर संयुग्मी होते हैं। है वेरी इंपॉर्टेंट कि लोड प्रतिबाधा और स्रोत की आंतरिक प्रतिबाधा ये परस्पर संयुग्मी होते हैं, मतलब कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट होते हैं। हैं कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट होते हैं, इसका क्या मतलब है वो अभी अपन देखेंगे। तो अब हम चलते हैं हमारे इस थ्योरम को देखने के लिए।
जो कि आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट थ्योरम है। इसको अच्छी तरीके से समझिए और याद रखें, ठीक है। तो उसमें पूछा जाता है क्वेश्चन एग्जामिनेशन में, state and prove maximum power transfer theorem, अधिकतम शक्ति संचरण प्रमेय का कथन कीजिए और उसे सत्यापित कीजिए। ये क्वेश्चन परीक्षा में आता है, ठीक है। तो इसका सर्किट बहुत ही सिंपल है, अभी तक अपन ने जितने देखे उन सबसे सिंपल सर्किट इसका है, और डेरिवेशन जरूर इसका थोड़ा सा लंबा है। तो आइए अपन ले लेते हैं कि यहाँ पर हमने एक स्रोत ले लिया जिसका आंतरिक प्रतिबाधा हमने यहाँ दिखाई हुई है, और इसके साथ इसके श्रेणी क्रम में हमने लगा दिया एक लोड। थोड़ी सी जगह बचा लेते हैं, ये जगह ज़्यादा ले ली अपन ने इधर, तो इधर बना लेते हैं। Alright, this is Z and this is ZR and this is equal to E, right? ये E ले लिया और इसमें से बहने वाली धारा सपोज अपन ने I ले ली, तो ये तो हमारा लोड है। बस इतना सिंपल सा सर्किट है इसका, ठीक है ना। और इस सिंपल सर्किट को अपने को एनालाइज करना है। अब अधिकतम शक्ति संचरण प्रमेय क्या कहता है, उसके अनुसार यदि ये दोनों इंपिडेंस कौन से, Z और ZR, यदि ये कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट हैं, तो कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट का मतलब क्या है। अभी जो ZR है अपन क्या कह रहे हैं, प्रतिबाधा है, है ना, मतलब इसमें प्रतिरोध भी है और साथ में जो है वो कैपेसिटर टर्म या इंडक्टिव टर्म वो भी हो सकता है। तो इसलिए अपन Z को लिख देते हैं Z is equal to R plus J X, alright. तब अपन ZR भी उसी तरह से लिख सकते हैं, R R plus J X R. तो ये तो प्योर रेजिस्टिव टर्म हो गया, प्योर प्रतिरोध, और इसमें इंडक्टेंस या कैपेसिटेंस कुछ भी हो सकता है, ठीक है ना, वो अपन यहाँ पे अपन ने ले लिया, ऑलराइट, या कॉम्बिनेशन भी हो सकता है, वो भी चीज है। तो ये यदि हमने ले लिया तो हमारा जो प्रमेय है उसके अनुसार वो ये कहता है कि यदि Z बराबर R plus J X है और यदि Z R R minus J X हो जाए, Z R R minus J X हो जाए, जो कि ये है, ठीक है ना, तब अधिकतम शक्ति का संचरण होगा, मतलब लोड को अधिकतम शक्ति प्राप्त होगी। ये लोड क्या है यहाँ पे, मान लो हमारा लाउड स्पीकर है, वो हमारा लोड हो गया, ठीक है। तो लोड को हमारे क्या होगी, अधिकतम शक्ति प्राप्त होगी, ये हमारा प्रमेय कहता है। तो इसका मतलब हमें क्या प्रूव करना है, हमें प्रूव ये करना है कि R R is equal to R, एक चीज तो ये प्रूव करनी है, और दूसरी X R is equal to minus X है, this we want to prove. तो अपन ने कंडीशन निकाल ली कि हमको क्या प्रूव करना है, ठीक है ना। तो पहले तो चलिए अपन धारा निकालते हैं और फिर उसके बाद शक्ति निकालते हैं, क्योंकि शक्ति आप जानते हैं आई स्क्वायर आर, ठीक है। तो शक्ति का मान आई स्क्वायर आर होता है, तो इसलिए अपन पहले क्या निकाल लेंगे, धारा निकाल लेंगे जो इसमें से बह रही है। So I will be equal to E upon Z plus Z R, okay, और this will be equal to E upon Z is your R plus J X plus R R plus J X R, right. ये तो हमने धारा निकाल ली। अब जो पावर है जो लोड को डिलीवर होगा, है, इसको, वो क्या होगा, ये जो आई है I square into Z R, ये पावर जो है वो डिलीवर होगा। तो power deliver to the load, load को प्राप्त शक्ति है ना, हिंदी में लोड को प्राप्त शक्ति, power delivered to the load, right. Suppose इसको अपन लिखें P से, तो P will be equal to I square into Z R, alright. Now I square अपन यहाँ से I का मान यहाँ से सब्स्टिट्यूट कर सकते हैं। So this will be equal to, this will be E square, not Z R है, यहाँ पे पावर में आएगा आर आर है, पावर में आर आर आएगा, क्योंकि जो प्रतिरोध होता है, ठीक है ना, उससे ही मल्टीप्लिकेशन होता है, राइट। इंपिडेंस और इसका कैपेसिटेंस और इसका इफेक्ट नहीं आता। तो ये I square R R, so this will be E square into R R divided by R plus J X plus R R plus J X R. इसको यूँ लिख लें अपन, थोड़ा सा आर प्लस आर आर, एक और स्टेप यहाँ पे लिख लेते हैं इस स्टेप के लिए। This will be E upon, okay, R plus R R, ये आ गया यहाँ से, plus J into X plus X R, ऐसे लिख लेते हैं। और तब हम यहाँ पे इससे लाते हैं यहाँ पर, तो यहाँ से अब अपन सब्स्टिट्यूट करेंगे इसको, तो E square R R and this will be R plus R R plus J into X plus X R. और मैथमेटिक्स में आपने पढ़ा होगा कि जब अपन इसका स्क्वायर करते हैं तो इसको इस तरह से लिख देते हैं R plus R R minus J into X plus X R. Okay, तो ये बन जाता है आपका P is equal to, P is equal to, ये तो वही रह गया E square R R divided by, now इनका मल्टीप्लिकेशन जो है ये जे स्क्वायर माइनस वन फिर माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, so this becomes R plus R R whole square plus X plus X R whole square. ये पी का रिलेशन निकल गया, ठीक है। अब हमें कंडीशन निकालनी है, हमें क्या निकालना है, अधिकतम शक्ति, मतलब मैक्सिमम पी, ठीक है। तो मैक्सिमम पी निकालना है तो उसके लिए हम एक बार एक्स आर के साथ लेंगे और एक बार आर आर के साथ लेंगे। क्या लेंगे कि अधिकतम शक्ति, आप जानते हैं कि जब भी कोई टर्म अधिकतम होता है तो मैथमेटिक्स के अनुसार उसका जो डिफरेंशियल है, राइट, पी जो अधिकतम है उसका जो डिफरेंशियल है दैट शुड बी जीरो, ठीक है। सो यहाँ पर अपन ये मान लें कि मान लीजिए if X R is varied, मतलब एक्स आर में परिवर्तन यदि हो रहा है, मान लीजिए पहले केस में यदि एक्स आर में, क्योंकि दोनों तो एक साथ लेंगे नहीं, अपने को वेरिएशन निकालना है पी का एक्स आर के साथ और आर आर के साथ, क्योंकि दोनों टर्म है यहाँ पर, ठीक है ना। तो मान लीजिए हमने ले लिया कि if X R is varied, मान लीजिए कि एक्स आर में परिवर्तन हो रहा है, तब हम क्या निकालेंगे, delta P upon delta X R, right. और यदि ये जीरो है तो क्या हो गया, ये P maximum, P will be maximum, ठीक है ना। और दूसरे केस में फिर आर आर ले लेंगे, फिर दोनों की कंडीशन को कंबाइन कर देंगे। तो यहाँ पर हम delta P by delta X R that is equal to zero लेंगे, तो ये किसकी कंडीशन हो जाएगी, मैक्सिमा की कंडीशन हो जाएगी। तो चलिए इसको डिफ्रेंशिएट करते हैं, तो delta P by delta X R that will be equal to, अभी इसमें ये दोनों टर्म है तो ये कांस्टेंट है, तो ये तो कांस्टेंट ही हो गया एक तरह का, तो ये टर्म तो हमारे पास सीधा सीधा ऐसे आ गया E square into R R, ये तो बाहर आ गया, और बचा हुआ टर्म में क्या हो जाएगा, delta by delta X R into ये term R plus R R whole square plus X plus X R whole square to the power minus one, ठीक है। तो हम वो फॉर्मूला लगा देंगे n x to the power n minus one का, so this will be E square R R into into क्या हो जाएगा, माइनस वन आ गया एक तो बाहर, दूसरा आ गया हमारे पास r plus R R whole square plus x plus X R whole square to the power minus two and x to the power n minus one, and then again we have to differentiate this. इसको डिफरेंशिएट करेंगे तो ये तो जीरो हो जाएगा, कांस्टेंट टर्म है। यहाँ पर इसको डिफरेंशिएट करें तो क्या मिलेगा, this multiplied by multiplied by two into two into x plus X R, ये हो जाएगा। और फिर इसको डिफरेंशिएट करेंगे तो x का तो जीरो हो जाएगा और एक्स आर के साथ अपन कर रहे हैं तो वन हो जाएगा, तो हमारे पास ये मिल जाएगा। तो अब इसको कैसे लिखेंगे, इसको लिख लेंगे माइनस, ये तो ऊपर का टर्म है, यहाँ इसको अपन नीचे ले जाएँगे, so this will be minus two E square R R into x plus X R divided by divided by this term r plus rr whole square plus x plus xr whole square to the power 2. Okay, this is square. ये आ गया, and this should be 0, this should be 0 for maxima. और मैक्सिमा की कंडीशन के लिए ये जीरो होगा, ये जीरो होगा तो ये तो दिस इंटू जीरो जीरो बन गया, हमारे पास सिर्फ क्या रह गया, ये तो कॉन्स्टेंट्स हैं आपके, तो आपके पास एक ही कंडीशन है यहाँ पे x plus X R that is equal to zero. So if this is zero that means x plus X R is equal to zero और X R is equal to minus x. तो हम यही चाह रहे थे, पहली कंडीशन मिल गई हमको, ये कंडीशन, ये कंडीशन हमने प्राप्त कर ली। Now let us find the another condition. तो उसके लिए हम आर आर वेरी करेंगे और delta P by delta R R निकालेंगे, परंतु उसके पहले चूँकि अपने को ये कंडीशन मिल गई है तो इसको अपन यहाँ पुटअप कर देंगे। तो P will be, यहाँ से, यहाँ से अपन लिख सकते हैं P that is equal to E square R R divided by R plus R R whole square, because this becomes zero. Alright, तो ये कंडीशन पे आ गया P आपका। अब हमको क्या करना है, आर आर को वेरी करना है। So now if R R is varied, मतलब वेरिएबल हो गया है ना, if R R is varied, यदि इसको अब, अब हम बदल रहे हैं, हाँ, इसमें चेंज हो रहा है मान लीजिए, तो delta P by delta R R will be zero for P to be maximum. ठीक है, तो delta P by delta R R निकालते हैं। So delta P by delta R R that will be equal to delta by E square तो बाहर आ जाएगा, ये दोनों, अ, you by we की तरह हो गए, U by V, so E square into delta by delta R R of, of, of R R divided by R plus R R whole square. Alright, और ये डिफरेंशिएशन आपको पता ही है, डेल्टा बाय डेल्टा आर यदि अपन निकालें you by we का तो नीचे वी स्क्वायर आ जाता है और ऊपर फिर उसी तरह से डिफरेंशिएशन लिखते हैं, तो ये हो जाएगा आपका E square into E square into नीचे जो है ये हो गया आपका R plus R R to the power four, है ना, टू द पावर फोर हो जाएगा। और ऊपर क्या आ जाएगा, ऊपर अपन इसका डिफरेंशिएशन करेंगे और इसको लिख देंगे नीचे वाले को वैसे ही, तो इसको डिफरेंशिएट किया और इसको लिख दिया तो ये क्या बन गया R plus R R whole square, right, ये वैसे ही लिख दिया, माइनस, अब इसको पहले डिफरेंशिएट किया था तो अब इसको वैसे ही लिख देते हैं अपन u को, है ना, u by we में पहले u को डिफरेंशिएट करते हैं फिर उसके बाद v को डिफरेंशिएट करते हैं। तो यहाँ पर ये हो जाएगा क्या आर आर, और इसको डिफरेंशिएट किया तो क्या बन जाएगा ये two into, this is two into R plus R R, two into R plus R R, इसका डिफरेंशिएशन, और फिर इस, ये जो अंदर का टर्म है इसको डिफरेंशिएट किया, so that becomes your one because for this it is zero. तो ये मिल गया आपको यहाँ पर टर्म। ऑलराइट, तो if you solve this, this is E square into, अब यहाँ पर R plus R R whole square है, ये आर प्लस आर आर है, तो आप सीधा भी ले सकते हैं इसको, यहाँ करने की बजाय we will simply write that this is, this should be zero. Okay, so if this is zero that means If this is zero तो अब अपन यहाँ कहाँ लिख लें इसको, अभी एक, एक स्टेप तो आ जाएगा यहाँ। चलिए यहाँ लिख लेते हैं R plus R R whole square और ये आर प्लस आर आर, तो एक आर प्लस आर आर तो निकल जाएगा, तो आपके पास क्या बच जाएगा R plus R R, because this is equal to zero, numerator will be zero, ये तो इसके साथ जीरो बन जाएगा, ये स्क्वायर का कोई महत्व नहीं है। तो यहाँ पर आर प्लस आर आर पहला टर्म मिला यहाँ, माइनस यहाँ से मिल गया two R R is equal to zero. Okay, so this becomes R minus R R is equal to zero और R R is equal to R. तो ये हमको दूसरी कंडीशन भी मिल गई, मतलब लोड को अधिकतम शक्ति कब संचरित होगी, जब यदि Z is equal to R plus J X है, मतलब स्रोत की आंतरिक प्रतिबाधा यदि R plus J X है तो लोड जो क्या होना चाहिए, R माइनस जे एक्स होना चाहिए। तो लोड यदि R माइनस जे एक्स होगा तभी अधिकतम शक्ति संचरित होगी, अदरवाइज नहीं होगी, ठीक है ना। अब ये अधिकतम शक्ति कितनी संचरित होगी ये भी हमको निकालना है इसमें, है ये भी पूछा जाता है कि ये भी निकालिए कि अधिकतम शक्ति जो है, या प्रूफ कीजिए कि अधिकतम शक्ति इतनी होती है। अभी ये नहीं बताऊँगा कितनी होती है ना, अपन निकालते हैं कि वो कितनी होगी, देखें वो कितनी शक्ति जो है वो अधिकतम संचरित हो सकती है, ठीक है। तो चलिए अब निकालते हैं। अब अगला, अब हमारा जो, अ, टॉपिक है उसमें क्या है कि हम अधिकतम शक्ति का मान निकालने जा रहे हैं। ऑलराइट, तो अब हमने क्या निकाल लिया, Z is equal to R plus J X, alright, and Z R is equal to R minus J X. Z R that is equal to R minus J X, ये अपन ने प्रूव कर दिया अधिकतम शक्ति के लिए। तो now, now because of this क्या होगा कि यहाँ पर जो कुल रेजिस्टेंस है वो क्या हो जाएगा, total resistance that will be equal to R plus total impedance कह लें, नॉट रेजिस्टेंस, यहाँ पे टोटल इंपिडेंस।
that will be equal to R plus J X plus R minus J X, so that is equal to two R. ये टोटल पावर है, सॉरी टोटल इंपिडेंस है जो कि अब इस सर्किट में हो गया। तो अब सोर्स से कितना पावर लिया वो देखें, हैं, सोर्स से जो पावर लिया, so power delivered from the source, है ना, सोर्स से जो प्राप्त किया वो क्या हो जाएगा, उसके लिए अपन क्या निकालेंगे, इसके लिए ये निकालने के लिए हम पहले आई निकालेंगे, है ना। I will be equal to E upon two R, तो ये रेजिस्टेंस अब आपका टू आर हो गया, and power that is equal to I square R, तो यहाँ पर आर की जगह टू आर हो जाएगा, so that is I square into two R, so that will be equal to I square is E square upon two R square into two R, so that will be equal to E square upon two R. This will be the power which will be taken from the source. और यहाँ पे आर क्या है, यहाँ आर चाहे अपन इसको ले लें चाहे आर आर ले लें, तो इसको अपन E square upon two R R भी लिख सकते हैं, क्योंकि लोड में अपन ने क्या लिया हुआ है, जेड आर जो है, जेड आर अपन ने लिया हुआ है R R plus J X R, है ना। सो यहाँ पे अपन ने प्रूफ किया था कि R is equal to R R, right. So ये भी अपन इस तरह से ले सकते हैं। तो ये तो अपन ने देखा कि कितना पावर सोर्स से लिया, अब कितना पावर डिलीवर किया लोड को, राइट। तो वो अपन कैसे निकालेंगे, तो उसके लिए हमारे पास रिलेशन था ये वाला, ठीक है ना। तो यहाँ पे maximum power deliver to the load निकल जाएगा, क्योंकि यहाँ एक्स वाला तो अपन ने डाल ही दिया। अब इसको डालें तो यहाँ मैक्सिमम पावर यहाँ लिख लेते हैं मैक्सिमम, तो दिस इज फॉर दिस है, और इसको यहाँ ना लिख यहीं लिख लेते हैं ना, maximum power delivered to the load. तो लोड को अधिकतम शक्ति यहाँ कब मिलेगी, जब आर बराबर आर आर रख देंगे अपन तो अधिकतम शक्ति मिलेगी। So P will be equal to E square R R divided by R की जगह आर आर रख दें तो R R plus R R इसका square. This will be your P maximum, ठीक है। So this will be ये R R plus R R, two R R हो गया तो फोर आर आर स्क्वायर हो गया है, तो E square R R upon four R R square और this will be E square upon four R R. तो P maximum that is equal to E square upon four R R. Very interesting result, एक रिजल्ट ये मिल गया, ठीक है ना। और जो सोर्स से जो शक्ति ली, power delivered from the source, उसका रिलेशन क्या मिला, P is equal to, इससे कंपेयर कर लेते हैं, P is equal to E square upon two R R है। देखिए मजेदार चीज। Okay, so P is equal to E square upon two R R और P maximum that is E square upon four R R, इसका आधा हो गया वो, यानी हमने इतनी कोशिश कर ली है, सारे दांव पेच लगा लिए, परंतु अधिकतम शक्ति जो डिलीवर हुई है वो कितनी हुई, जितनी सोर्स से ली उसकी आधी, है ना, मतलब 50% efficiency हुई। Efficiency is 50%। ये 50% of the power is delivered, जितना हमने सोर्स से लिया उसका 50% ही पावर हम लोड को डिलीवर कर पाए, जबकि हमने मैक्सिमम पावर की कंडीशन लगा ली थी। तो अधिकतम शक्ति जो संचरित हो सकती है किसी सर्किट में वो कितनी हो सकती है, 50% हो सकती है इसके अनुसार, है ना। वैसे दूसरी कंडीशंस हम ले लेते हैं, वो देखेंगे बाद में, कोई प्रॉब्लम ले लेंगे उसमें बताएँगे आपको कि किस केस में हम 50% से ज्यादा शक्ति भी संचरित कर सकते हैं लोड को, तो उसके लिए हम कौन सी कंडीशन लगाते हैं। परंतु इसके अनुसार जो है अधिकतम शक्ति जो है वो, अ, 50% जो है वो शक्ति होती है जो कि लोड को यहाँ पे डिलीवर होती है, मतलब efficiency जो है वो 50% होती है। कभी हमको ज़्यादा efficiency चाहिए होती है तो कहीं कुछ और हमें कमी करनी पड़ती है, तो वो हम करेंगे, वो देखेंगे किसी प्रॉब्लम में। So that was your maximum power transfer theorem, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट थ्योरम है, जैसा मैंने आपको बताया था एग्जामिनेशन में भी अक्सर पूछा जाता है। तो आप इसकी अच्छी तरीके से तैयारी करें, इसको अच्छी तरीके से समझें, और आपको ये मेरा वीडियो यदि अच्छा लगा है तो उसको लाइक करना ना भूलें, अपने साथियों के साथ शेयर करना ना भूलें, जिससे वो भी इसका फ़ायदा उठा सकें। और साथ में चैनल को यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब करने, अ, सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching my video.
तो thank you very much.